नमस्कार दोस्तों, विपक्ष की एकता की कोशिशें जोरदार तरीके से चल रही हैं। नीतीश कुमार साहब ने 23 जून को पटना में एक बड़ा कार्यक्रम रखा है, जिसमें अब तो ये भी कन्फर्म हो गया है कि राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे भी मंच शेयर करने वाले हैं। और मंच पर कौन नज़र आने वाले हैं उनके साथ? ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल जैसे लोग, जो कांग्रेस के धुर विरोधी रहे हैं और जो कांग्रेस का वोट बैंक हथियाकर ही अपनी पार्टियां चला रहे हैं। बड़ा चमत्कार होने जा रहा है। सब लोग कोशिश कर रहे हैं कि 2024 के लिए किसी भी तरीके से एक ऐसा माहौल बना लिया जाए कि साहब भारतीय जनता पार्टी को फिर से सत्ता में ना आने दिया जाए, चाहे उसके लिए अपने मूल्य, अपनी जो बैकग्राउंड है, अपने जो बाकी चीज़ें हैं, जो अपने पूर्वाग्रह हैं, उन सबको हमें एक तरफ छोड़ना पड़े। लेकिन इन सब के बीच एक छोटा सा बयान आया। ये बयान आया जम्मू कश्मीर के नेता, नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता, पूर्व मुख्यमंत्री Omar Abdullah का। उन्होंने एक छोटा सा बयान दिया और उन्होंने कहा कि आप ये बताइए कि हम इस विपक्ष की जो ये तथाकथित एकता की रैली हो रही है, इसमें भाग लेने के लिए क्यों जाएं? उनका क्या कहना था? उनका तर्क ये था कि हमारे पास, जम्मू कश्मीर के पास केवल पाँच लोकसभा सीटें हैं, उससे नेशनल स्तर पर कोई फ़र्क पड़ने वाला है नहीं कि हम अगर पाँच की पाँच सीटें भी जीत ले तो हमारे से कोई ऐसा दिशा बदल जाएगी कि नरेंद्र मोदी को सत्ता में आने से हम रोक सकते हैं या कोई ऐसी बात हो सकती है। उन्होंने ये कहा कि हमारा कोई इतना बड़ा वजूद नहीं है कि हम उसमें जाएं या ना जाएं, उससे हमारे कुछ फ़र्क पड़ने वाला है। फिर उन्होंने पते की बात कही। उन्होंने ये कहा कि विपक्ष आज उनकी ज़रूरत है, उनका अपने अपने राज्यों में वजूद खतरे में पड़ रहा है तो वो हमारे पास आ रहे हैं। अरविंद केजरीवाल हमारे से इसलिए मिलना चाहते हैं क्योंकि उनके खिलाफ नरेंद्र मोदी अध्यादेश ले आए हैं, उस अध्यादेश को रुकवाने के लिए वो हमारा समर्थन चाहते हैं। लेकिन उस समय वो कहाँ थे जब 2019 में 370 हटाई जा रही थी, जब जम्मू कश्मीर का दो टुकड़ों में विभाजन किया गया था, उस समय तो कोई नहीं बोला था। उस समय तो केवल टीएमसी, डीएमके और लेफ्ट वाले कुछ दल जो थे उन्होंने ही उसका विरोध किया था, बाकी सब लोग तो साथ ही खड़े हुए थे, कांग्रेस भी कुछ नहीं कर पाई थी। तो उन्होंने कहा कि हम उनके साथ क्यों खड़े हुए नजर आए, हम उनका समर्थन क्यों करें जब उन्होंने हमारा समर्थन नहीं किया था। आज ये इन सब लोगों को लोकतंत्र और संविधान का रोना रो रहे हैं, लेकिन तब ये कहाँ चले गए थे जब जम्मू कश्मीर को दो भागों में विभाजित किया जा रहा था, 370 हटाई जा रही थी। कायदे से उमर अब्दुल्ला अपनी जगह पर बिल्कुल सही बात कह रहे हैं, राजनीतिक रूप से वो अपनी जगह सही है कि जब आपका मतलब निकला तो आप आ गए और जब आपका मतलब ख़त्म हो गया तो आप नहीं आए। और दूसरे, Omar Abdullah की इस बात में एक बात और भी छिपी हुई है। उनका ये भी कहना है कि जिस तरीके से नेशनल कॉन्फ्रेंस का जम्मू कश्मीर के बाहर कोई आधार नहीं है, उसी तरीके से बाकी दलों को भी तो सोचना चाहिए। अप्रत्यक्ष रूप से उन पर एक, एक कटाक्ष भी है। समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश से बाहर एक वोट किसी को नहीं दिलवा सकती, नीतीश कुमार एक वोट कहीं नहीं दिलवा सकते Bihar से बाहर, ममता बनर्जी टीएमसी के माध्यम से वोट किसी को नहीं दिलवा सकती, शरद पवार की एनसीपी की कोई औकात नहीं है महाराष्ट्र के बाहर, महाराष्ट्र में भी उनकी पार्टी जो है एक क्षेत्रीय दल की तरह है जैसे कि समाजवादी पार्टी। और ये सब चल रहे हैं, विपक्षी एकता का नाटक कर रहे हैं, विपक्षी एकता का ढिंडोरा पीट रहे हैं कि हम सब इतना बड़ी, इतनी बड़ी मुहिम चला रहे हैं कि हम नरेंद्र मोदी को सत्ता में आने से रोक देंगे। उन्होंने एक तरह से कांग्रेस को भी आईना दिखाया है उमर अब्दुल्ला ने कि कांग्रेस इतनी बड़ी पार्टी है और आज जो छोटे-छोटे दल हैं, टीएमसी उनसे ये कह रही है कि आप पश्चिम बंगाल में चुनाव मत लड़ना, तभी विपक्ष की एकता संभव है। और अखिलेश यादव कह रहे हैं कि आप समाजवादी पार्टी का इलाका है उत्तर प्रदेश, हम bjp से टक्कर ले लेंगे, आप वहीं पर रहिएगा। कांग्रेस को ये आईना दिखाया जा रहा है। तो एक तरह से उन्होंने अपनी तरीके से दोनों तरह के कटाक्ष इन लोगों पर कर दिए हैं। और देखिए, ये जो विपक्ष की एकता है, इसमें एक खास बात और मैं आपको बता दूं, ये सब लोग अपने दिलों को दिलासा दे रहे हैं कि हम 23 जून को एक बड़ी रैली करेंगे तो मोदी को रोक लेंगे। मायावती ने अभी तक अपना रुख स्पष्ट नहीं किया है कि मायावती का रुख इसमें क्या रहने वाला है। और देखिए, सबसे खराब स्थिति में तो इसमें अरविंद केजरीवाल ही हैं। अरविंद केजरीवाल को साफ तौर पर यह नज़र आ रहा है कि भैया अब चाहे कांग्रेस हो, चाहे टीएमसी हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे कोई भी हो, bjp से बचने के लिए अगर किसी के भी चरण पकड़ने पड़े तो चरण पकड़ लें। आज अभी इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो दिल्ली में एक वो महारैली कर रहे हैं रामलीला मैदान पर और अपने आप को एक बहुत बड़ा नेता दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो सारे के सारे जो दल हैं वो एक ही सफ़े पर आ खड़े हुए हैं। और मेरा मानना है कि Omar Abdullah ने सबको आईना भी दिखाया है कि एक दूसरे की हेल्प तो तभी करें जब आप दूसरे के लिए खड़े हों, और साथ ही साथ अपनी औकात को भी पहचानें कि आपकी औकात अपने राज्यों तक ही सीमित है, आपको राज्यों के बाहर कोई नहीं जानता।